Hello friends, welcome to the Impetus Academy. I hope आप सभी अच्छे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे, घर पे सेफ होंगे। हम लोग सॉल्यूशन कर रहे हैं mb publication के बुक से। ये हमारा सेट नंबर 43 है, ठीक है। ये सोल पेपर 2016 का है। हम लोग ssc का सीजीएल मेंस जो होना है आगे, ssc CHSL का पीटी एग्जाम जो होना है, सीपीओ एग्जाम होना है, स्टेनोग्राफर एग्जाम होना है, ठीक है। तो इन एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को यहाँ पर सॉल्यूशन कर रहे हैं एकदम बेसिक के साथ, ताकि एग्जाम में हमें कोई भी प्रॉब्लम न हो, ठीक है। तो हम लोग 2016 से 2020 तक ssc के द्वारा जो भी एग्जाम्स कंडक्ट कराए गए थे उनमें जो इंग्लिश के क्वेश्चंस हुए हैं, ठीक है, उन सभी का हम लोग यहाँ पर सॉल्यूशन करेंगे। तो अभी हम लोग 2016 का कर रहे हैं, फिर हम लोग 2017 करेंगे, 2018 करेंगे, 2019 और 2020, चाहे वो पीटी का एग्जाम हो या फिर मेंस का एग्जाम हो, ठीक है। सेट नंबर 44, 45 और 46 जो होगा वो 2016 का मेंस का पेपर होगा, ठीक है। तो उनमें 200 क्वेश्चंस होंगे। तो I hope आप जैसे इस लेसन को कंप्लीट देखेंगे उस तरह से 200 क्वेश्चंस को भी देखेंगे, क्योंकि जिन्हें मेंस में बैठना है वो जब तक आदत नहीं बनाएंगे 200 क्वेश्चंस को सोल्व करने का, तब तक एग्जाम में ऑटोमेटिकली वहाँ पर नहीं बना पाएंगे, ठीक है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि लेसन्स को कंप्लीट देखिए। अगर कहीं पे कोई प्रॉब्लम होता है, कोई इश्यू होता है तो कमेंट करिए, या फिर आप हमारा Telegram channel the impetus academy को ज्वाइन करें। वहाँ पर डिस्कशन ग्रुप है, आप वहाँ पर अपने इशू को पूछ सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम होगा पूछ सकते हैं। और वहाँ पे आपको डेली क्विजेस होते रहते हैं मैथ्स, इंग्लिश और जीएस का, ठीक है। तो आप वहाँ पर जुड़ सकते हैं, अपने क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं। चलिए तो सोल्व करते हैं हम लोग सेट नंबर 43 का question number first. Question number first in the following question out of four alternatives, choose the word which best expresses the meaning of the given word. देखिए आपको बेस्ट एक्सप्रेसेस यहाँ पे करना है, यानी कि सिनोनिम बताना है यहाँ पे जो आपका गिवन वर्ड है। गिवन वर्ड आपका है arduous, A R D U O U S, ठीक है। इसका मतलब होता है कठिन। क्या होता है? कठिन। अब देखिए आपके पास चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शंस हैं क्या क्या? फर्वेंट, स्ट्रॉन्ग, एंथुसियास्टिक और एस्ट्रेनियस, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन ए फर्वेंट मतलब होता है जोशीला, उत्साह से भरा हुआ, तो एलिमिनेट। स्ट्रॉन्ग मतलब मजबूत, एलिमिनेट। एंथुसियास्टिक उत्साह से भरा, एलिमिनेट। और एस्ट्रेनियस मतलब होता है कठिन। तो हमारा राइट आंसर जो है ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। देखिए आपको mb publication का जैसा सॉल्यूशन हो रहा है उसी प्रकार से इसका जो है एक अलग से लेसन्स आपको प्रोवाइड किया जाता है सिनोनिम्स और एंटोनिम्स का। तो उसका पार्ट 1 टू पार्ट 7 कंप्लीट हो गया है। अगर आप पहली बार हमारे साथ जुड़ रहे हैं तो आप उन लेसन्स को भी देखिए। अगर आपको लेसन अच्छा लगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।
और लेसन्स को लाइक करके शेयर भी करिए ताकि और भी लोग जो हैं हमारे साथ जुड़ें और सीखें, ठीक है। तो उन लेसन्स को कंप्लीट देखिए, हर एक वर्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे कि यहाँ पर देखिए ऑप्शंस का भी आपको अर्थ साथ साथ में बताया जाता है, ताकि ये ऑप्शंस भी अगर आपके सामने क्वेश्चन बनकर आ जाए तो ये ऑप्शन अगर आप इग्नोर ना करके अगर इन ऑप्शंस को आप याद कर लेते हैं तो अगर ये क्वेश्चन बनकर भी आ जाएंगे आपके सामने तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए जो है हर एक वर्ड हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर हर एक वर्ड का आपको अर्थ बता दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा ऑप्शन डी है। Question number two, in the following question out of four alternative choose the word which is opposite. देखिए अपोजिट आपको यहाँ पर चूज करना है, यानी कि एंटोनिम्स, ठीक है। क्वेश्चन क्या है? क्विसेंट। क्विसेंट मतलब होता है शांत, निष्क्रिय। क्या होता है? शांत या फिर निष्क्रिय। यहाँ पे हमें बताना है एंटोनिम्स, ठीक है। ऑप्शन ए आपका है इग्नोरेंट, मतलब होता है अनजान, एलिमिनेट, ठीक है। डॉर्मेंट निष्क्रिय, ये देखिए इसका सिनोनिम्स है, लेकिन यहाँ पे हमें पूछा गया एंटोनिम्स, तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। इनोसेंट, जो बहुत ही इनोसेंट मतलब क्या होता है? भोला भाला, ठीक है। इनोसेंट जो निर्दोष है, भोला भाला। इम्प्रॉपर यानी कि अनुचित। तो देखिए यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा, कोई भी यहाँ पे आपका राइट आंसर नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एंटोनिम्स पूछा गया है, इम्प्रॉपर मतलब होता है अनुचित, तो ये एलिमिनेट हो जाएगा। इनोसेंट निर्दोष, भोला भाला, ये भी एलिमिनेट। डॉर्मेंट निष्क्रिय, ये भी एलिमिनेट। और इग्नोरेंट अज्ञान, अज्ञान अनजान, ठीक है, तो ये भी एलिमिनेट। तो राइट आंसर इसमें कोई भी नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग हर एक वर्ड का अर्थ जान लिए, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे कोई भी नहीं है, लेकिन आप हर एक वर्ड को याद कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा, या फिर आपको जब सेपरेट लेसन दिया जाएगा तो आप उन्हें भी कंप्लीट देखकर याद कर सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। Four words are given out of which only one word is correctly spelled. देखिए आपके पास चार जो है वर्ड्स लिखे गए हैं और उनमें जो है कोई एक ही करेक्टली स्पेल्ड है, तीन जो है रॉन्ग स्पेल्ड है, एक कोई करेक्ट स्पेल्ड आपका है, वही आपको यहाँ पर पहचानना है, ठीक है। तो जो हमारा यहाँ पे करेक्टली स्पेल्ड है वो है आपका ऑप्शन बी, कमोमिनेट, ठीक है। C O double M E M O R A T, इसका मतलब होता है किसी की याद में उत्सव मनाना, ठीक है। जो करेक्टली स्पेल्ड है वो है आपका ऑप्शन बी क्वेश्चन नंबर थ्री का, ठीक है, किसी की याद में उत्सव मनाना, ठीक है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर या सिक्स का डायरेक्शन क्या है। Find out which part of sentence has an error and click the button corresponding to it. देखिए आपको एक सेंटेंस दिया गया है, उसका एक पार्ट जो है एरर हो सकता है, ठीक है, वही एरर को आपको पहचानना है। अगर आपको एरर पहचान लिए हैं तो आप उस ऑप्शन के साथ जाइए, अगर आप नहीं पहचान पाते हैं तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा नो एरर, ठीक है, तो नो एरर आपको ऑप्शन के साथ जाना होगा, ठीक है, या फिर आप क्वेश्चंस को छोड़ भी सकते हैं एग्जाम में, लेकिन हम लोग यहाँ पर सीख रहे हैं ताकि एग्जाम में हमें छोड़ने का मौका न मिले हम, क्योंकि हर मार्क जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पॉइंट टू फाइव मार्क भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उससे भी डिसाइड हो जाता है किन्हीं का मेरिट, इसलिए एक भी क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना है, सारे क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पर सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर क्या है? Beside Writing is my hobby, I had ideas for a couple of short stories that needed further thought. देखिए बिसाइड एक वर्ड है यहाँ पे, ठीक है। बिसाइड मतलब होता है बगल में, आपके बगल में कोई घर है, ठीक है, तो आप पता में लिखते हैं बिसाइड, ठीक है। तो ये बगल जो है ये हुआ आपका बगल में, जबकि यहाँ पर बात हो रहा है कि हॉबी जो है राइटिंग के अलावा, मेरा जो हॉबी था के अलावा, ठीक है, तो के अलावा के लिए हम यूज करते हैं बिसाइड्स, ठीक है। तो ऑप्शन ए में आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। देखिए एक एस यहाँ पर लग गया, नहीं लगा, और ये हमारा ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। इसलिए आपको जो है सेंटेंस को अच्छे से पढ़ना होता है कि किस वर्ड का कहाँ पर क्या मतलब निकल रहा है, ठीक है। तो देखिए बिसाइड मतलब क्या होता है बगल में, जबकि यहाँ पर बात हो रहा है कि मेरा जो हॉबी है राइटिंग के अलावा और क्या है, ये बात यहाँ पर हो रहा है, ठीक है। तो के अलावा यानी कि बिसाइड्स हमें करना होगा। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे एलिमिनेट, सॉरी ऑप्शन ए जो है आपका यहाँ पे एरर है। Question number five, he recommended my case with the supervisor. He के he recommended my case with the supervisor. तो देखिए यहाँ पर जो हम एरर पहचानेंगे वो पहचानेंगे प्रीपोजिशन के रूप में, ठीक है। रिकमेंड के साथ जो है प्रीपोजिशन हमें यूज करना होता है टू का, ठीक है। तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। रिकमेंड जो वर्ड है इसको साथ आपको प्रीपोजिशन यूज करना होगा टू का, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पे एरर हो जाएगा। Question number six, her knowledge in English gives her great advantage over me. देखिए अगर आपके पास किसी चीज़ में नॉलेज है, ठीक है, तो आप वहाँ पर नॉलेज के साथ प्रीपोजिशन लगाते हैं ऑफ का, क्या यूज करते हैं ऑफ का, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे एरर हो जाएगा। हर नॉलेज ऑफ इंग्लिश यानी कि इंग्लिश का ज्ञान जो है उसे गिव्स हर ग्रेट एडवांटेज। अब यहाँ पर देखिए एक और एरर है यहाँ पे, यहाँ पे आपको ग्रेट के पहले अ लगाना होगा, अ ग्रेट एडवांटेज यानी कि एक, उसे एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज मिल जाता है, उसके जो इंग्लिश में नॉलेज है उसे एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज दिया जाता है, ठीक है। तो एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज, तो यहाँ एक के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, ए का यूज करेंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन बी में भी एरर है। तो देखिए इस क्वेश्चन में हम लोग दो एरर को फाइंड आउट किए, ठीक है। तो यहाँ पर तो ऐसे एग्जाम में नहीं आएगा, अगर आएगा तो आप यहाँ पर नो एरर भी कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको मार्क मिल जाएगा। लेकिन हम लोग यहाँ पर सीख रहे हैं तो इसलिए हम लोग यहाँ पर सीख लिए, दोनों यहाँ पे दो पार्ट्स में एरर है, तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन टू नाइन का डायरेक्शन क्या है, फिल इन द ब्लैंक आपको करना है, ठीक है। चलिए देखते हैं question number seven, do not fill in the blank your own personal views upon the reader, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए आपका है एक्सपोज, एक्सपोज मतलब क्या होता है, बेनकाब कर देना, ठीक है। इंटरपोज मतलब कि जड़ना, एक्सप्रेस यानी कि व्यक्त करना, और इम्पोज यानी कि थोपना।
Do not impose your own personal views upon the readers, आप अपने खुद का जो सोच है वो रीडर्स पर न थोपें, ठीक है। तो थोपना यानी कि राइट आंसर जो है हमारा पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। Do not impose your own personal views on the reader, ठीक है। इम्पोज मतलब थोपना। बाकी जो ऑप्शंस है आपको यहाँ पर हिंदी मैंने बता दिया है, आप जरूर लिखकर याद कर लीजिएगा या फिर रिवीजन भी करिएगा तो आपको याद हो जाएगा सुनकर। Question number 8, this school isn't fill in the blank from the last one. यह स्कूल जो है पिछले स्कूल के से जो है अलग नहीं है, तो अलग नहीं है तो यहाँ पर जो है राइट आंसर होगा हमारा option B, this school is not any different, यानी कि कोई भी पिछले स्कूल के मुकाबले जो है इस स्कूल में कोई भी अंतर नहीं है, ठीक है। तो कोई भी अंतर, एनी, एनी मतलब क्या होता है कोई, ठीक है। तो एनी डिफरेंट जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 9 पे हम लोग आते हैं। चलिए, I have decided fill in the blank my course of action, I have I have decided fill in the blank my course of action. तो देखिए यहाँ पर जो डिसाइड के साथ आपको प्रीपोजिशन यूज करना होगा वो या तो ऑन होता है या तो अपॉन होता है, ठीक है। डिसाइड के साथ हम लोग सीख चुके हैं प्रीपोजिशन के लेसन में, हम लोग Fixed Preposition के लेसन भी सीख चुके हैं। आप प्रीपोजिशन के प्लेलिस्ट में the impetus academy के जो प्लेलिस्ट है आप वहां पर जाकर देख सकते हैं, सीख सकते हैं, याद कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए डिसाइड के साथ जो है हम लोग प्रीपोजिशन यूज करते हैं या तो ऑन या तो अपॉन। तो हमारा अपॉन एक ऑप्शन दिया गया है, तो राइट आंसर जो है हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा। I have decided upon my course of action. तो देखिए डिसाइड ऑन या अपॉन मतलब क्या होता है, किसी चीज़ का निर्णय लेना, यानी कि मैंने अब मैं मन बना लिया है, निर्णय कर लिया है कि मैं अब अपना काम करूंगा, ठीक है। उसी प्रकार से आप सभी को ये डिसाइड कर लेना है कि एग्ज़ाम इस बार जब भी एग्ज़ाम होगा हम अपना रिजल्ट देंगे, ठीक है। ssc cgl PT का रिजल्ट कुछ दिन पहले ही आया है, आप सभी को पता होगा, ठीक है। तो उनमें जो है 4 स्टूडेंट्स का रिजल्ट हुआ है, ठीक है, 3 बॉयज़ हैं और एक गर्ल है, ठीक है। तो उन सभी का रिजल्ट आया है। जैसे ही और भी आगे आगे एग्जाम्स होंगे उनका रिजल्ट और जैसे होगा फाइनल रिजल्ट बनने के बाद जो है आप सभी से आप सभी को उन लोगों से जो है आ, मतलब इंटरेक्ट कराया जाएगा। लेकिन अभी तो है हम लोग पीटी का तैयारी कर रहे हैं, एक छोटे से फैमिली में भी अभी 4 रिजल्ट्स हुए हैं। हम लोग धीरे धीरे और बढ़ेंगे और भी स्टूडेंट्स जुड़ते जाएंगे, मेहनत करते जाएंगे, सीखते जाएंगे तो और भी रिजल्ट्स होंगे, तो हम लोग और भी बड़ा फैमिली बनते जाएंगे, ठीक है। तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है, लेसन्स को खुद देखिए, समझिए, सीखिए और लेसन्स को और भी शेयर करते रहिए ताकि और लोग भी जो हैं इसका फ़ायदा उठा पाएँ, क्योंकि आप सभी जानते हैं MB Publication कितना इंपॉर्टेंट बुक है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10 टू 12 में हमारा जो डायरेक्शन है वो है idiom and phrase. Question number 10, to bury the hatchet, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, टू बरी द हैचेस मतलब होता है शांति बनाए रखना। क्या होता है, शांति बनाए रखना। ऑप्शन ए जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, selling like hot cakes. Selling like hot cakes, इसका मतलब होता है एक बहुत ही अच्छा सेल होना, यानी कि आज का दिन जो है आपका अच्छा सेल हुआ। डेली आप दस आम बेचते थे, आज आपने क्या किया कि आज आपने जो है पच्चीस आम बेच दिया। ठीक है, तो आज का दिन जो है आज बहुत ही बढ़िया सेल हुआ, वही हुआ आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह, सेलिंग लाइक हॉट केक्स, यानी कि आज का दिन आपके लिए अच्छा रहा, अच्छा बिका। ठीक है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखते हैं, स्कॉट फ्री। स्कॉट फ्री मतलब क्या होता है? स्कॉट फ्री मतलब होता है जो सजा से बच जाए। क्या होता है स्कॉट फ्री मतलब? जो सजा से बच जाए। ठीक है, तो यहाँ पे अनपनिश्ड आपका राइट आंसर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, अनपनिश्ड यानी कि जो सजा से बच जाए। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन टू फिफ्टीन का डायरेक्शन देखते हैं। Choose the one one which can be substituted. यहाँ पर देखिए आपको ओ डब्ल्यू एच दिया गया है। ठीक है, question number thirteen, a thing no longer in use, एक ऐसा चीज जो अब जो है प्रचलन में नहीं है, उपयोग में नहीं है, ठीक है, उसे क्या कहा जाएगा? तो ऑप्शन देखते हैं, इल्यूजन मतलब होता है भ्रम, ठीक है, इलीगल मतलब होता है अवैध, ऑब्सोलेट मतलब कि पुराना हो जाना, हिस्टोरिक मतलब ऐतिहासिक। तो राइट आंसर देखिए हमारा ऑप्शन सी है, ऑब्सोलेट यानी कि प्रचलन में ना होना, पुराना होना। और क्वेश्चन भी हमारा वही कह रहा है, a thing no longer in use, ठीक है, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं, a place where astronomical observations are made. Astronomical यानी कि जो ब्रह्मांड से रिलेटेड जो ऑब्जर्वेशंस होते हैं उसे क्या कहा जाता है उस जगह को, ठीक है, उसे कहा जाता है ऑब्जर्वेटरी। इसका मतलब होता है हिंदी में वेधशाला, ठीक है, वेधशाला इसे कहा जाता है जहां एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशंस होते हैं। बाकी जो ऑप्शंस हैं लेबोरेटरी यानी कि प्रयोगशाला, ठीक है, ये एलिमिनेट, ये दोनों ऑप्शंस इंपॉर्टेंट नहीं है, इस पर कभी भी क्वेश्चंस नहीं पूछे गए, ठीक है। Question number fifteen, killing one's sister, अपने ही बहन की हत्या करना क्या कहलाता है, ठीक है। तो ऑप्शंस देखते हैं, रेजिसाइड्स मतलब होता है राज हत्या, फ्रेट्रिसाइड मतलब क्या होता है भ्राता हत्या, ठीक है, मैट्रिसाइड मतलब माता की हत्या, और सोरोसाइड बहन की हत्या। तो राइट आंसर आपको जो है वो हो जाएगा आपका आंसर ऑप्शन डी, ठीक है, राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन डी है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन टू ट्वेंटी देखते हैं। Sentence, a part of the sentence is underlined. देखिए जैसा कि हम लोग देख रहे हैं हर सेंटेंस में अंडरलाइन सेक्शन है, ठीक है, तो ये इसी सेक्शन को आपको इम्प्रूव करना है अगर आपको लगता है कि ये सेक्शन गलत है। अगर ये सेक्शन गलत नहीं होगा तो आपको जाना होगा नो इम्प्रूवमेंट के साथ, ठीक है। देखते हैं question number sixteen, government officials keep throwing the buck to others, ठीक है, government officials keep throwing the bucks to others. तो देखिए यहाँ पे थ्रो जो है हमारा अंडरलाइन सेक्शन है, जबकि जो राइट आइटम है वो होता है पास द बक, यानी कि अपना आरोप किसी और पर जो है आप थोप दिए, यानी कि आप पर जो आरोप लगा गया है वो आप किसी और पर सौंप दिए, ठीक है, मतलब कि छोड़ दिए।
किसी और पे ढाल दिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा आपका option B, government officials keep passing the buck to others, यानी कि गवर्नमेंट ऑफिशियल जो हैं, जो कर्मचारी हैं, सरकारी कर्मचारी, वो अपना आरोप को हमेशा दूसरों पर ढाल देते हैं, थोप देते हैं, डाल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आइटम होगा वो होगा पासिंग द बक, यानी कि अपने आरोप को दूसरों पर डाल देना, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। Question number 17, she angrily broke up the letter. देखिए यहाँ पे ब्रेकअप वाला वर्ड है, ब्रेकअप मतलब होता है अलग हो जाना, जैसे हम लोग कल भी पढ़े थे ब्रेकअप यानी कि अलग हो जाना, वो गाना भी हम लोग याद किए थे कि मैंने सैया जी से आज मैंने ब्रेकअप कर लिया, सुबह सुबह उठ के और कोई काम नहीं था उनको, ठीक है, तो उन्होंने ब्रेकअप कर लिया। तो ब्रेकअप मतलब क्या हो गया, अलग होना। जबकि यहाँ पे बात हो रहा है लेटर के बारे में, तो लेटर अलग क्या होगा, ठीक है, लेटर या तो फटेगा, ठीक है, तो फटेगा तो फटना का जो वर्ड यूज होगा वो होगा टोरअप। तो टोरअप मतलब होता है कागज को फाड़ देना, टीयर टोर टॉर्न, ठीक है, टीयर टोर और टॉर्न। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा आपका option A, she angrily tore up the letter, यानी कि उसने जो है गुस्से में लेटर को, चिट्ठी को फाड़ दिया, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है। Question number 18, they told me that they had build a new house. They told me that they had build a new house. देखिए हैड बिल्ड, बिल्ड जो है we one है और हमारे आगे बिल्ड के आगे क्या लगा हुआ है, हेल्पिंग वर्ब हैड, यानी कि हमारा जो सेंटेंस है वो पास्ट परफेक्ट में है। हम लोग सेंटेंस पढ़, वॉइस भी पढ़ चुके हैं, टेंस भी पढ़ चुके हैं। तो टेंस में हम लोग क्या सीखे थे, पास्ट परफेक्ट में सेंटेंस जो हमारा बनता है वो क्या बनता है, subject plus had plus verb का थर्ड फॉर्म, ठीक है। जबकि बिल्ड जो है यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, तो बिल्ड का थर्ड फॉर्म हम लोग क्या यूज करेंगे, बिल्ड का थर्ड फॉर्म यूज करेंगे ऑप्शन सी, बिल्ड का बिल्ड। ऑप्शन ए यहाँ पे क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए हैव लगा हुआ है, हैव का यूज प्रेजेंट में होता है, जबकि हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पे देखिए टोल्ड है, ये पास्ट में है, टेल टोल्ड टोल्ड, तो पास्ट में है तो हम प्रेजेंट वाला हेल्पिंग वर्ब नहीं यूज करेंगे। यहाँ पर भी हेल्प हैव है तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा, इसलिए जो है हमारा राइट आंसर देखिए इस प्रकार से हम लोग समझ गए कि ऑप्शंस जो है क्यों एलिमिनेट हुए, ठीक है। They had told me, sorry they told me that they had build a new house, build हुआ आपका वी थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी है। One should exercise their right to vote, question number 19, ठीक है। One should exercise their right to vote, तो देखिए यहाँ पे वन है तो इसके हिसाब से यहाँ पे हमें वंस का यूज करना होगा, ठीक है। वन है तो यहाँ पे वंस का यूज करना होगा, ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस को हम लोग ऑलरेडी सोल्व कर चुके हैं, आई होप क्वेश्चंस को आप देखकर ही इसका राइट आंसर खुद से बना लिए होंगे। चलिए question number 20, she sank back with मोर्न ऑफ पेन। देखिए ये मोर्न मतलब होता है रोना, चिल्लाना, ठीक है। जबकि यहाँ पर जब आपको दर्द होता है, पेन होता है, तो आप क्या करते हैं, कराहते हैं, ठीक है। तो कराहना का जो वर्ड यूज होता है वो होता है मोन, एम ओ ए एन, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो है आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। She sank back with moan of pain, यानी कि वह जो है दर्द में कराह रही थी, ठीक है। तो यहाँ पे मोन जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 21 टू 25 जो आपको पैसेज दिया गया है, और पैसेज पढ़ने के बाद हमें 5 क्वेश्चंस जो हैं इनके बेस्ड पर बनाने होंगे। तो चलिए क्वेश्चंस को यहाँ पर बनाएंगे पैसेज पढ़ने के बाद। Acharya Jagadish Chandra Bose, one of the greatest of modern scientist. Acharya Jagadish Chandra Bose modern यानी कि आधुनिक वैज्ञानिकों में से एक, महान आधुनिक वैज्ञानिकों में से एक, graduated from S T Xavier's college, जिन्होंने जो है ग्रेजुएट कहाँ से हुआ उन्होंने एस टी जेवियर कॉलेज से, कोलकाता, ठीक है। He then obtained tripos of Cambridge University, वो जो है बाद में ट्रिपोज ऑफ कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी गए and joined the Presidency College, और वहाँ जो है उन्होंने प्रेसिडेंसी कॉलेज कोलकाता को ज्वाइन किया as professor of physics. Professor of physics के जो है रूप में उन्होंने वहाँ ज्वाइन किया। Obtained tripos of Cambridge University, वहाँ से उन्होंने जो है बहुत सारी डिग्रियाँ हासिल की। ऑब्टेन मतलब प्राप्त करना, और join the Presidency College, Presidency College को जो है ज्वाइन किया और वहाँ जो है प्रोफेसर ऑफ फिजिक्स के रूप में ज्वाइन किया था कोलकाता, ठीक है। He was a pioneer in the discovery of the wireless and radio and the microwave. वह जो है अग्रदूत थे, पायनियर मतलब अग्रदूत, ठीक है, मतलब कि सभी इन कामों में करने वाले पहले, ठीक है, मतलब कि लोगों में पहले। He was the pioneer in the discovery, discovery मतलब खोज, wireless and radio and the microwave, यानी कि माइक्रोवेव, रेडियो और वायरलेस की खोज में वह पहले व्यक्ति थे। ही मेड रिमार्केबल, रिमार्केबल मतलब स्मरणीय, ठीक है, contribution to the science of botany, वह जो है उन्होंने बहुत ही योगदान दिया, याद यादगार याद कंट्रीब्यूशन यानी कि योगदान दिया है उन्होंने बोटनी के क्षेत्र में, by proving with the help of an instrument of his own invention, जो उन्होंने खुद एक इन्वेंशन किया था, एक इंस्ट्रूमेंट, ठीक है, that not only do trees and plants have life, उन्होंने क्या बताया था कि पेड़ और पौधे जो हैं उनमें लाइफ होते हैं, but feel pressure and pain as we do, और उन्होंने ये भी बताया कि जो पेड़ पौधे होते हैं वो भी दर्द महसूस करते हैं, खुशी महसूस करते हैं, यानी कि हम लोग भी प्लेजर यानी कि सुख और पेन मतलब दर्द जैसे हम लोग महसूस करते हैं उसी तरीके से पेड़ पौधे भी महसूस करते हैं ये चीज़ें। He was perhaps the first scientist, perhaps मतलब शायद, वह शायद पहले वैज्ञानिक थे जो इन्होंने सलाह दिया था, सजेस्ट किया था the possibility of gathering and utilising energy from solar rays, जिन्होंने यह सजेस्ट किया था कि हमें जो यूटिलाइज करना चाहिए सोलर रेज को, यानी कि सौर किरणों को एनर्जी के रूप में, ऊर्जा के रूप में जो है यूटिलाइज करना चाहिए। यहाँ पर एक पॉसिबिलिटी उन्होंने बताया था, वह पहले थे ऐसे बताने वाले, ठीक है।
लास्ट बट नॉट लीस्ट, अंतिम लेकिन ऐसा नहीं, the Bose Institute which he founded in 1917। अंत में जो है उन्होंने 1917 में बोस इंस्टीट्यूट की स्थापना किया। He has now sorry it has now become a world famous research laboratory. अब यह जो है विश्व प्रसिद्ध रिसर्च लेबोरेटरी बन गया है, doing yeoman's service to various branches of science. ठीक है, तो यहाँ पर एक वर्ड यूज हुआ है ह्यूमन्स सर्विस। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, तो चलिए इस पे हम लोग क्वेश्चन बेस्ड आगे बनाते हैं। साइंस के क्षेत्र में जो है बहुत सारी चीज़ें जो हैं अब हो गई हैं और यह जो है वर्ल्ड फेमस रिसर्च लेबोरेटरी बन गया है। ठीक है, अब यहाँ पर जो क्वेश्चंस हैं चलिए हम लोग ये समझते हैं। ठीक है, Question number 21, Acharya Jagdish Chandra Bose one of the biggest modern scientist graduated from which college. तो उन्होंने ग्रेजुएट जो है वो कहाँ से किया था, तो हम लोग पढ़ चुके हैं option A S T Xavier's college Kolkata. ठीक है, question number 22, what is meant by yeoman service. देखिए यहाँ पे ह्यूमन सर्विस जो है यहाँ पे आ गया, तो ह्यूमन सर्विस होता है इनवैल्यूएबल, मतलब कि जिसका जो है वैल्यू हम लोग काउंट नहीं कर सकते हैं। ठीक है, जिसका हम लोग वैल्यू काउंट नहीं कर सकते हैं, आप उसे गिन नहीं सकते हैं, इनवैल्यूएबल है वो। ठीक है, तो राइट आंसर जो है आपका यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा। Question number 23, Acharya Jagdish Basu Chandra Bose was a pioneer in the discovery of wireless radio and the microwave. हम लोग जैसा देख चुके हैं ऊपर कि उन्होंने रेडियो में किया, वायरलेस रेडियो में और माइक्रोवेव बनाने में उन्होंने जो है योगदान दिया था। Question number 24, Jagdish Chandra Bose made remarkable contribution to the science of botany by proving with the help of an instrument of his own invention that trees and plants have not only life. Jagdish Chandra Basu ने रिमार्केबल कंट्रीब्यूशन दिया था, यानी कि यादगार योगदान दिया था। उन्होंने यह प्रूव किया था कि पेड़ पौधे में भी दर्द, सुख, दुख दोनों होते हैं, जैसे कि मनुष्यों में होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा आपका option D, feel pressure and pleasure and pain as we do. ठीक है, हम लोग ये सीख चुके हैं, समझ चुके थे ऊपर ही। आई होप आपको भी अच्छे से समझ में आया होगा passage. Question number 25, what is meant by a tripos from Cambridge University. तो हम लोग उस वहाँ पर पढ़े थे कि वह जो है एक प्रकार का डिग्री था, उन्होंने वहाँ से प्राप्त किया था। ठीक है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो ये है question sorry set number 43 MB publication के बुक से सोल पेपर 2016। ठीक है, सीजीएल में सीजीएल एग्जाम कंडक्ट किया गया था 2016 में, ये सेट नंबर 43 है, सोल पेपर 2016। ठीक है, आई होप आपको ये लेसन अच्छा लगा होगा, समझाने का तरीका अच्छा लगा होगा और पूरा लेसन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें और शेयर भी करें अपने स्टडी ग्रुप्स में, ताकि और लोग जो हैं इसे देखें, समझें, सीखें और हमारे साथ जुड़ें। मिलते हैं आगे के लेसन्स में। Thank you.